हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा नए संसद भवन का उद्घाटन किया गया। नए संसद भवन के साथ कुछ विवाद भी सामने आया। इसमें से एक है अखंड भारत का भित्ति चित्र। इस पर नेपाल सहित पाकिस्तान ने भी अपनी आपत्ति दर्ज कराई है। नमस्कार, मेरा नाम है मनीष भारती और आप देख रहे हैं Sanskriti IAS YouTube channel. आज हम अखंड भारत के भित्ति चित्र पर बात करेंगे, पड़ोसी राष्ट्रों के आपत्ति को भी समझेंगे, साथ ही यह भी देखेंगे कि भारत सरकार का इस पर क्या कहना है और इतिहासकारों के अलावा सामाजिक संगठन इस मुद्दे पर क्या राय रखते हैं। जैसा कि आज टॉपिक भी हमारा देख रहे होंगे, अखंड भारत की पेंटिंग पर भड़का विवाद। तो अखंड भारत की सबसे पहले जो ये परिकल्पना है कहाँ से आई और इसका अभी क्या मतलब है, इस संदर्भ में वर्तमान राजनीति में इसका क्या महत्व है, इसको भी समझेंगे। भारत का जैसा कि आप मानचित्र देख भी रहे हैं, तो अभी जो हम जानते हैं कि जो भारत की अभी जो वर्तमान राजनीतिक उसकी सीमा रेखा है उससे कहीं ज्यादा आपको यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको बांग्लादेश भी इसमें शामिल नजर आएगा, यहाँ पर सिंध आप देख रहे हैं तो ये पाकिस्तान का हिस्सा पड़ जाता है। ऐसा ही आपको नेपाल का हिस्सा देखिए, लुम्बिनी, ये सब तो ये पड़ जाता है नेपाल में। तो इस तरह से कई हिस्से आपको इसमें शामिल नजर आते हैं। इन्हीं बातों को लेकर के विवाद उभर करके सामने आया है। इसको हम बारी बारी से समझ लेते हैं कि मुद्दा क्या है। देखिए, सुर्खियों में यह टॉपिक क्यों है, सबसे पहले इसे हम देख लेते हैं। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में नए संसद भवन का उद्घाटन किया है और संसद भवन के उद्घाटन के साथ उसमें कुछ राष्ट्रीय प्रतीक लगाए गए हैं, कुछ पेंटिंग लगाया गया है, कुछ मूर्तियों को लगाया गया है। उसी में एक है नए संसद भवन में अखंड भारत के भित्ति चित्र भी शामिल किया गया है। अब भित्ति चित्र का क्या मतलब है? भित्ति चित्र का मतलब होता है दीवार पर, दीवार है उस पर जो है पर बनी बड़ी पेंटिंग आप इसे कह सकते हैं। आप म्यूजियम जाते होंगे तो म्यूजियम वगैरह में आप देखते होंगे इस स्थिति को कि बड़े बड़े राजा महाराजाओं की तस्वीर लगी रहती है जो दीवार पर लगाया जाता है। पुरानी फिल्मों वगैरह में भी ये देखने को मिलता होगा, कई राजा महाराजा जो थे अपने साम्राज्य की जो राजनीतिक सीमा थी उसकी तस्वीर जो है दीवारों पर लगवाया करते थे। तो यही संसद भवन में लगाया गया है और इसकी जो सूचना है जो ट्वीट करके दिया उन्होंने, जो प्रहलाद जोशी हैं केंद्रीय मंत्री, उन्होंने ट्वीट किया, उस पर भी हम चर्चा करेंगे, वह भी आपको दिखाएंगे। देखिए, इंडियन एक्सप्रेस के इस न्यूज पर नजर दौड़ाते हैं। यहाँ है history of the Akhand Bharat idea and in the imagination of the RSS। तो आरएसएस का क्या मानना है? आरएसएस के अलावा यहाँ हम बीजेपी यानी कि भारतीय जनता पार्टी जो अभी भारत में केंद्र में सरकार में है, तो इसको भी समझेंगे कि इनका पक्ष क्या है। इसके अलावा इतिहासकार पे क्या सोचते हैं, इन बातों को भी हम समझेंगे। देखिए, विवाद क्या है इसमें, वर्तमान पाकिस्तान के जो तक्षशिला और मानसेहरा जैसे इलाके भी शामिल हैं। भित्ति चित्र में नेपाल का जो कुछ क्षेत्र है जिसमें से लुम्बिनी और कपिल वस्तु को भी भित्ति चित्र में दिखाया गया है। पाकिस्तान और नेपाल ने इसका विरोध भी किया है। देखिए, प्रहलाद जोशी जो है केंद्रीय मिनिस्टर हैं, इन्होंने ट्वीट किया और ट्वीट करते हुए कन्नड़ भाषा में ये लिखे हैं और कन्नड़ भाषा में लिखते इन्होंने अखंड भारत के स्वप्न को दिखाया है। यहाँ पर अखंड भारत के स्वप्न को देखिए, यहाँ पर देखिए जिस तरह से सिंध, तो ये पाकिस्तान का हिस्सा यहाँ से पड़ जाता है, लुम्बिनी यहाँ पड़ता है तो यह जो हिस्सा पड़ जाता है यह नेपाल का हिस्सा पड़ता है। इसके अलावा आपको बांग्लादेश भी दिखेगा, म्यांमार भी इधर दिख जाएगा आपको, श्रीलंका अगर पूरी तस्वीर है तो श्रीलंका, यानी कि अखंड भारत के कॉन्सेप्ट में क्या क्या आता है तो भारतवर्ष जो अभी आपको दिख रहा है वह तो है ही, इसके अलावा पाकिस्तान का हिस्सा, उसके अलावा अफगानिस्तान, नेपाल भी, उसके अलावा बांग्लादेश भी, तिब्बत भी और म्यांमार और श्रीलंका। यह पूरी एक परिकल्पना है और कहा गया है कि रामायण काल से यह बातें चली आ रही है। तो अखंड भारत करने का मतलब हुआ ये जो भारत के आस पड़ोस के जितने पड़ोसी देश हैं वह भी इसमें शामिल हैं। ठीक है, इसकी बात की गई है। इसी को लेकर के फिर विवाद भड़क उठा और विवाद तब अधिक हो गया जब अभी आप जान रहे हैं नेपाल के प्रधानमंत्री प्रचंड साहब जो हैं वह भारत के दौरे पर थे। इसको लेकर के नेपाल के वहां के जितने भी राजनीतिक दल के लीडर थे उन्होंने इसको लेकर के नेपाल में वहां के जितने भी राजनीतिक दल के लीडर हैं उन्होंने इस पर आपत्ति जताई और अपने प्रधानमंत्री यानी कि नेपाल के प्रधानमंत्री से उन्होंने आग्रह किया कि आप जब भारत दौरे पर जाएं तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के समक्ष ये बात जरूर उठाएं। इस पर हम और डिटेल से देखेंगे। अब अखंड भारत क्या है, इसकी परिकल्पना कैसे सामने आई, इस पर हम देखते हैं। देखिए, संघ परिवार, संघ परिवार कहने का मतलब है कि RSS, राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ के अनुसार अखंड भारत का अस्तित्व रामायण काल से है। RSS कहीं ना कहीं अखंड भारत के स्वप्न को जिंदा रखी हुई है, उसके परिकल्पना के साथ यह संगठन चलती है। वर्तमान में अफगानिस्तान से लेकर के म्यांमार और तिब्बत से लेकर के श्रीलंका तक के भूभाग को अखंड भारत माना जाता है। RSS द्वारा संचालित सुरुचि प्रकाशन द्वारा प्रकाशित पुण्य भूमि भारत शीर्षक वाला नक्शा निम्न स्थानों को उनके प्राचीन नाम से प्रदर्शित भी करता है। अब देखते हैं कि कौन से जगह को किस नाम से पहले जाना जाता था, RSS क्या बता रही है। अफगानिस्तान के लिए कहा जाता है उपगानथन और काबुल कुभानगर, पेशावर को पुरुषपुर, मुल्तान मूल स्थान, तिब्बत त्रिविष्टप, श्रीलंका सिंघल द्वीप और म्यांमार को ब्रह्मादेश भी कहते हैं। आप जानते हैं म्यांमार को पहले वर्मा भी कहा जाता था। तो RSS कहती है कि ये जो अभी जिन जगहों के नाम है दरअसल उनका नाम ये होना चाहिए, यह बातें कही गई है। यदि अखंड भारत को देखें तो उनका नाम इस तरह से था। आधुनिक इतिहास में पहली बार जब कब है जब अखंड भारत चर्चा में आई, उस पर हम एक नजर डालते हैं। देखिए 1944 में जब मुस्लिम लीग के पाकिस्तान मांगने पर इतिहासकार राधा कुमुद मुखर्जी ने पहली बार अखंड भारत सम्मेलन में दिए गए अपने अध्यक्षीय भाषण में इस बात को चर्चा में लाया था। उन्होंने क्या कहा था, उनके स्टेटमेंट को सीधे हम देख लेते हैं ताकि यहां से समझ पाएंगे हम इस चीज को। भारत को प्रकृति द्वारा एक निर्विवाद भौगोलिक इकाई के रूप में तैयार किया गया है। अब यहां समझना है रुके, प्रकृति द्वारा और निर्विवाद भौगोलिक इकाई, इनका कहने का मतलब है कि भारत को नेचर ने ही, प्रकृति ने ही एक इस तरह का एक भौगोलिक स्थिति दिया है जिससे यह साबित होता है कि वह अखंड भारत ही है। जैसे कहने का मतलब है कि यह ऊपरी हिस्सा अगर उत्तर में आप लेते हैं, भारत के नक्शे में अगर आप उत्तर तक जाते हैं, जैसे इसी अखंड भारत के मैप को हम देख लेते हैं, यदि उत्तर तक जाएंगे आप तो यहाँ पर हिमालय आ जाएगा, ठीक है, तो इसकी ऊपरी इधर की सीमा हो गई। इधर देखिए आप हिंद महासागर, यहाँ के बाद एक बाउंड्री के बाद बंगाल की खाड़ी इस एरिया से इधर, तो इनका कहना है कि यहाँ से अरब सागर, तो ये पूरा हिस्सा जो इनका कहना है, क्योंकि प्रकृति ने इस कदर भारत को बनाया है, उसकी अवस्थिति दी है कि वह अपने आप में ही निर्विवादित है, ऐसा कहना है इनका। बाकी दुनिया से अच्छी तरह से परिभाषित सीमाओं और निश्चित सीमाओं से चिन्हित है, जिसके बारे में कोई संदेह या अनिश्चितता नहीं हो सकती है, ऐसा ये कहें। एस.डी. सप्रे की किताब है प्रत्येक राष्ट्रभक्त का स्वप्न अखंड भारत, यह किताब का नाम है। इसमें भी इस बात की चर्चा की गई, अखंड भारत की परिकल्पना जो आरएसएस करती रही है या बाकी जो सामाजिक संगठन भारतवर्ष में करते रहे उनकी बात की गई थी। आरएसएस का मत इस पर क्या है, क्योंकि आरएसएस एक ऐसी संगठन है जो इस बात को हमेशा ही इस स्वप्न को पुरजोर तरीके से सामने लाती रही है। 2015 में अल जजीरा के एक इंटरव्यू में आरएसएस नेता राम माधव से जब पाकिस्तान और बांग्लादेश को भारत के हिस्से के रूप में दिखाने वाले नक्शे के बारे में पूछा गया, तब उनका एक स्टेटमेंट बहुत चर्चा में आया था। उस स्टेटमेंट को देखते हैं। देखिए, आरएसएस अभी भी मानता है कि एक दिन ये हिस्से जो ऐतिहासिक कारणों से केवल 60 साल पहले अलग हुए गए थे, फिर से लोकप्रिय सद्भावना के माध्यम से एक हो जाएंगे और अखंड भारत का निर्माण होगा। कहने का मतलब है, ये कह रहे हैं कि देखिए, हजारों वर्षों से ये जो अखंड भारत था ये बना हुआ था, लेकिन जब 1947 में भारत और पाकिस्तान का बंटवारा हो गया, ये दोनों राष्ट्र अलग हो गए, उससे पहले 1936 में म्यांमार भारत से अलग हुआ। तो इनका कहना है कि ये जो है ये 60-70 साल से इस तरह से अखंड भारत जो था उसमें दरार आया है, उसमें राष्ट्रों का बंटवारा हुआ है, लेकिन ये अभी भी उम्मीद कर रहे हैं कि एक दिन ऐसा आएगा कि ये फिर से वहां के लोग जो है, दोनों जगहों के लोग या इन राष्ट्रों में रहने वाले जो लोग हैं वह आपस में मिलजुल करके फिर से एक साथ रहना शुरू कर देंगे और फिर अखंड भारत की जो एक परिकल्पना है वह सत्य साबित हो जाएगी। अखंड भारत के विचार में न केवल पाकिस्तान और बांग्लादेश बल्कि अफगानिस्तान, म्यांमार, श्रीलंका, तिब्बत भी शामिल है। यह संयुक्त क्षेत्र को हिंदू सांस्कृतिक समानताओं के आधार पर राष्ट्र के रूप में परिभाषित करता है। चलिए, भाजपा का मत क्यों है? भाजपा का इसीलिए भी मत जानना जरूरी है क्योंकि यह पार्टी जो है अभी केंद्र की सत्ता में है। देखिए, 2014 में गुजरात की भाजपा सरकार ने सरकारी स्कूलों में पूरक पठन यानी कि सप्लीमेंट्री रीडिंग के रूप में आरएसएस नेता दीनानाथ बत्रा की पुस्तक तेजोमय भारत की शुरुआत की थी। अब इस पुस्तक में जो है अखंड भारत नामक एक अध्याय शामिल किया गया है, जिसमें अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, म्यांमार, श्रीलंका सहित अखंड भारत के बारे में बहुत विस्तृत रूप से बताया गया है और स्कूली बच्चों को यह पढ़ाया भी जाता है। अब जब यह मुद्दा अभी चर्चा में आया, जब संसद भवन में यह भित्ति चित्र लगाया गया, लोगों के समक्ष ही आया, कई अन्य राष्ट्रों के लोगों ने देखा, नेपाल के प्रधानमंत्री अभी भारत के दौरे पे थे, उस वक्त यह और चर्चा में आ गया। तो नेपाल का इस पर मत किया, जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि नेपाल को भी ये अपने हिस्से में जोड़ता है और नेपाल के लुम्बिनी को भी दिखाया गया है और लुम्बिनी जो है बहुत पवित्र तीर्थ स्थल नेपाल उसे अपने मानती है, इसीलिए नेपाल ने उस पर और आपत्ति जताई है। अखंड भारत का कोई प्रमाणिक ऐतिहासिक आधार नहीं है, नेपाल का यह कहना है। कुछ पुराणों और अन्य धार्मिक ग्रंथों में ही भारतवर्ष की चर्चा की गई है। प्राचीन काल में भारत का कोई अस्तित्व नहीं था, ऐसा नेपाल का कहना है। और ये कहना है कि 1947 के बाद ही भारत अस्तित्व में आया। लुम्बिनी और कपिलवस्तु पर कोई और देश दावा नहीं कर सकता है। पहले ही मैंने कहा था कि लुम्बिनी और कपिलवस्तु जो है बौद्ध धर्म से संबंधित क्षेत्र है और यह उसका पवित्र स्थल है, इसलिए नेपाल सरकार कह रही है किसी भी और देश को इस दोनों स्थानों पर दावा करने का अधिकार नहीं है। नेपाल और भारत के रिश्ते के बीच संदेह पैदा होगा। उनका कहना है कि यदि भारत सरकार के द्वारा इस तरह की कदम उठाई जाती है तो पड़ोसी राज्यों के साथ जो है संबंध मधुर नहीं रह जाएगा। और नेपाल के साथ तो आप जानते ही हैं कि हमारा बेटी रोटी का रिश्ता है, तो इस तरह के काम करने से संभव है कि रिश्तों पर खटास आ जाए, रिश्तों पर दरार आ जाए। अगर भारत खुद को अखंड कहता है तो हम भी अखंड नेपाल का दावा कर सकते हैं। और प्राचीन काल में समुद्रगुप्त के धर्मशास्त्र के एक अभिलेख में कहा गया है कि नेपाल नामक देश कामरूप और कार्तिकपुर के बीच स्थित है। अब देखिए, कामरूप जो है अभी का असम है, ठीक है, और इनका कहना है कि कार्तिकपुर जो है यह कुमाऊं गढ़वाल बन गया है। मतलब ये है कि आज की तुलना में नेपाल का क्षेत्र उस वक्त विस्तृत हुआ करता था। यह कहना है त्रिरत्न मानधर का, इतिहास के प्रोफेसर हैं, त्रिभुवन विश्वविद्यालय नेपाल में ये पढ़ाते हैं। तो इन्होंने भी भारत के इस बात पर कड़ी आपत्ति जताई है। नेपाल के पूर्व प्रधानमंत्री हैं बाबूराम भट्टराई, इन्होंने भी आपत्ति दर्ज की है। जब ये अखंड भारत का तस्वीर सामने आया, इन्होंने भी कहा है कि इस तरह के चीजें करने से संभव है कि भारत और नेपाल के रिश्ते पर इसका प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। इन्होंने भी यह कहा कि जब प्रधानमंत्री नेपाल के भारत दौरे पे जा रहे हैं तो वहां के प्रधानमंत्री के सामने यह बात उठाएं और इस पर अपनी आपत्ति दर्ज कराएं। तो ये तो हमने नेपाल का देख लिया। अब पाकिस्तान का मत जानते हैं कि आखिर पाकिस्तान इस पर क्या कहता है। देखिए, भारत की विस्तारवादी मानसिकता का प्रदर्शन है। पाकिस्तान तो इस ताक में रहता ही है कि कब भारत को उसे नीचा दिखाने का मौका मिल जाए। ठीक है, तो जैसे ही मौका लगा पाकिस्तान ने कहा कि देखिए, यह जो है विस्तारवादी मानसिकता का प्रदर्शन है। भारत जो है अपने क्षेत्र का विस्तार करना चाहता है, अपने पड़ोसी राष्ट्रों का दमन करना चाहता है, छोटे राष्ट्रों को झुकाना चाहता है। और ये जो मैप है, मानचित्र जारी किया गया, वो भी भारत के संसद में, यह इसी का सबूत है। भारत न केवल अपने पड़ोसी देशों को बल्कि धार्मिक अल्पसंख्यकों की विचारधारा और संस्कृति को भी दबाना चाहता है। यहाँ वह धर्म का कार्ड खेलना पाकिस्तान फिर नहीं भूलता। वह धार्मिक अल्पसंख्यकों की विचारधारा और संस्कृति को लेकर की बात करता है कि भारत में जो भी अल्पसंख्यक हैं उनकी भी स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, यह पाकिस्तान का कहना है। भारत को शांतिपूर्ण तरीके से अपने पड़ोसी देशों के साथ जो भी विवाद है उसका समाधान करना चाहिए, यह पाकिस्तान का कहना है। अब देखते हैं कि इन सभी बातों से, इन विवादों से पड़ोसी देशों के साथ भारत के रिश्ते पर क्या प्रभाव पड़ सकता है। देखिए, ये निश्चित तौर पर है कि इन बातों के बाद संभव है पड़ोसी देशों के साथ प्रतिकूल प्रभाव पड़े, क्योंकि नेपाल के साथ हमारा, जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि रोटी बेटी का संबंध रहा, वैवाहिक संबंध भी सीमा पार होते रहे। पाकिस्तान के साथ भी हमारा संबंध अच्छा रहा है, साथ ही भूटान भी इसमें शामिल है, श्रीलंका शामिल है, म्यांमार शामिल है, अफगानिस्तान शामिल है, तिब्बत है तो चीन भी इन्वॉल्व हो गया। तो कहीं ना कहीं इन सभी राष्ट्रों के साथ संभव है कि आने वाले समय में विवाद देखने को और भी मिल जाए और भी राष्ट्रों की इस पर आपत्ति सामने आ सकती है। अब इन सब चीजों के अलावा यह देखना बेहद जरूरी हो गया है कि इस पर भारत सरकार का मत क्या है, भारत सरकार इस पर आधिकारिक रूप से क्या कहती है। देखिए, सरकार ने कभी भी RSS को मत को अपना आधिकारिक मत नहीं कहा है, लेकिन इसको देखना होगा कि भाजपा के नेता कई चुनावी रैली में इस तरह की बातें करते रहे हैं, अपने राजनीतिक भाषण में वह अखंड भारत बोलते रहे। खुद गृह मंत्री अमित शाह भी कई भाषण में अखंड भारत की चर्चा कर चुके हैं। अब यहाँ देखिए, विदेश मंत्रालय की तरफ से कुछ कही गई है, कुछ बातें। यहाँ पर अरिंदम बागची जो हैं विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता हैं, उन्होंने इसको कहा है, इसको जस्टिफाई करते हुए कुछ बातें कही है। उन्होंने कहा है कि देखिए, ये सब जो बातें की जा रही है दरअसल जो है ये अशोका एम्पायर के समय की बातें हैं और यह पीपल ओरिएंटेड गवर्नेंस की बात करता है। उन्होंने कहा कि यह जो हम मैप दिखा रहे हैं, उस वक्त अशोका का जब शासन साम्राज्य हुआ करता था तो ऐसा शासन जिसमें लोगों की भागीदारी बहुत अधिक हो, उसकी बात यह मैप करता है। इसमें कुछ भी गलत नहीं है, इसको प्रोपेगेंडा के रूप में सामने नहीं लाना चाहिए, यह विदेश मंत्रालय का कहना है। तो इस मुद्दे में हमने देखा तमाम चीजों को जो कि इस अखंड भारत के परिकल्पना से जुड़ा हुआ है। कई राष्ट्रों की आपत्ति क्या है उसको भी हम समझ लिए, भारत सरकार का मत क्या है यह भी हमने देखा। संभव है आगे भी इस पर विवाद बढ़ेगा क्योंकि कई राष्ट्रों की आपत्ति इस पर आ सकती है, क्योंकि भारत के संसद भवन में अखंड भारत की यह भित्ति चित्र लगाई गई है। तो इस पर आप भी नजर बनाए रखिए। संभव है कि इस मुद्दों को लेकर के राजनीतिक खंड में और संभव है कि इंटरनेशनल रिलेशन का जो आपका खंड है GS2 paper, उसमें इन सभी चीजों को सम्मिलित करते हुए एक प्रश्न बनाया जा सकता है। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, किसी दूसरे मुद्दे के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you.